आलू गोभी की सब्ज़ी बनाने के लिए हमें चाहिए एक मीडियम आकार की गोभी जो हमने इस तरीके से काट ली है। चार मीडियम साइज़ के आलू जो हमने काट लिए हैं। दो प्याज हमने लंबी लंबी काट ली हैं। दो हरी मिर्च। दो प्याज का पेस्ट बना लिया है हमने, छोटी छोटी प्याज लेंगे। चार टमाटर का हमने पेस्ट बना लिया है पहले से ही। और मटर 200 ग्राम। तड़के के लिए चाहिए हमें एक तेज़पत्ता, जीरा। जीरा हमने लिया है आधी चम्मच, दो साबुत लाल मिर्च, जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है हमने। हमने लिया है एक चम्मच सूखी लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, एक चम्मच गरम मसाला और ऑयल। चलिए सब्ज़ी बनाने के लिए हम सबसे पहले गैस ऑन करते हैं। बंद करो। गैस ऑन करेंगे, इसमें पैन रखेंगे और ये ऑयल डालेंगे हम। पैन को अच्छे से गर्म होने देंगे। अब उसमें डालेंगे गोभी। शैलो फ्राई करेंगे। गोभी हमारी फ्राई हो गई है, इसको निकाल लेते हैं। थोड़ा सा तेल और डालेंगे हम। अब आलू फ्राई कर लेते हैं। जैसे गोभी फ्राई की है हमने, वैसे ही हम सेम आलू भी फ्राई कर लेते हैं। आलू हमारे और गोभी भी हमारी फ्राई होकर तैयार हो गई है। अब हम इसमें तेल डालते हैं।
तेल में जाएगा तेज़पत्ता, लाल साबुत मिर्च और जीरा। और दो हरी मिर्च। डार्क ब्राउन हो गई हैं, अच्छे से भून गए हैं सब कुछ। अब इसमें हम ऐड करते हैं मटर, मिक्स करते हैं और इसे एक दो मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ते हैं। सारा मसाला मटर भूनकर सब तैयार है। इसमें डालते हैं हम जिंजर गार्लिक पेस्ट, जो हमने प्याज का पेस्ट बना के रखा था वो। अब इसमें जाएगी हल्दी, एक मिनट तक हम इस मसाले को अच्छे से ऐसे ही भूनेंगे। मसाला हमारा भुन गया है, इसमें जाएगा टमाटर का पेस्ट। इसको हम, हम अच्छे से भून लेते हैं दो तीन मिनट तक। सब मसालों को इसको भून लेते हैं और छोड़ते हैं इसको लो फ्लेम पे। हम बीच बीच में चेक कर लेते हैं और इसमें डालते हैं लाल मिर्च। हम दो तीन मिनट तक इसको ऐसे ही भून लेते हैं और बीच बीच में रमचा चलाते रहेंगे। मसाला भुन गया है, बिल्कुल तैयार हो गया है।
इसमें डाल देते हैं नमक, मिक्स कर देते हैं। इसमें डालते हैं आलू, गोभी। सब्जी अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसके अंदर डालेंगे हम मसाला, गरम मसाला। इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। सब्जी हमारी अच्छे से मिक्स हो गई है, सारा मसाला भुन गया है, अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे सेम गैस पे तीन से चार मिनट तक पकाते हैं। इस पार्ट को काट देना इतने को। हम्म। सब्जी हमारी बनकर तैयार है। आलू बिल्कुल गल गए हैं, देखिए बिल्कुल इजीली फूट रहे हैं ये। अब हम इसमें हरा धनिया पत्ता डालते हैं, इसको मिक्स करते हैं। सब्जी हमारी बिल्कुल बनकर तैयार है। अब हम इसे सर्व करते हैं। गैस बंद कर देते हैं और अपनी सब्जी सर्व कर लेते हैं। हमारी आलू गोभी मटर की सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे नान, पूरी, पराठा, चपाती किसी के साथ भी खा सकते हैं।